हेलो दोस्तों, नमस्कार। जीएस यूनिकोड में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। आज हम बात करेंगे bpsc chairman का ट्वीट को लेके, जो कि Appearing ctet और b.Ed के छात्रों के लिए एक बड़ा बयान उन्होंने ट्वीट किया है और सभी के लिए राहत की है। जो b.Ed Appearing है या ctet Appearing है, मतलब जो d.el.ed Appearing है, जो Appearing के छात्र फॉर्म बीपीएससी का भरे थे, जो शिक्षक में एग्ज़ाम दिए थे, उनके लिए राहत की खबर इसलिए है क्योंकि जो उनका अभी तक ctet का रिजल्ट नहीं आया है या b.Ed का रिजल्ट नहीं आया है या d.el.ed का रिजल्ट नहीं आया, उन्होंने इस चीज़ को स्पष्ट कर दिया कि उनको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, सभी को मौका दिया जाएगा, सभी के लिए बात बिल्कुल कही है। उन्होंने आज ग्यारह बजे का, ग्यारह बज के सवा ग्यारह बजे उन्होंने ट्वीट करके आपको बताया है। आज ही के दिन इन्होंने एक ट्वीट किया है। चलिए ट्वीट को देख लेते हैं उन्होंने क्या कहा इसको लेके। Appearing ctet b.Ed etcetera, मतलब सब और भी जो डिग्रीधारी हैं, candidate in the TRE will be provided adequate times as must be possible to furnish result of the exam is prove the their eligibility. कहने का मतलब ये है कि अभी Appearing जो ctet के छात्र हैं या b.Ed के छात्र या एक्स्ट्रा मतलब जो कोई सब्जेक्ट जो उन एलिजिबिलिटी उनके पास है, उनको कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, उनको पूरा मौका दिया जाएगा। जब तक रिजल्ट उनका नहीं आता है तब तक उनको मौका दिया जाएगा। इसलिए उन्होंने इस बात को बिल्कुल स्पष्ट किया। ग्यारह बज के पंद्रह मिनट उन्होंने ट्वीट किया, दस सितंबर को किया और नौ हज़ार लोग उनको देखे, उनको फॉलो किया। तो कहने का मतलब है कि आपके जो चेयरमैन साहब हैं, भाई देखिए अभी जो b.Ed वर्सेस btc चल रहा है उसको लेके कोई बड़ी बात नहीं भाई, वो तो न्यायालय का है, वो सब माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने जो फैसला देगा वो सब के लिए बाध्यकारी होगा। बट लेकिन हाँ, अगर b.Ed वालों अगर कोई अच्छा वकील करते हैं, बहुत अच्छे की पैरवी करते हैं कि भाई जो अभी देखिए एक क्लेरिफिकेशन याचिका दारी, दायर की गई है कि भाई हम ये चाहते हैं कि दो हज़ार अठारह से दो हज़ार तेईस तक जो बीटे, b.Ed कर चुके हैं उनके लिए क्या फ़ैसला है, क्योंकि भाई आपका जो ग्यारह तारीख का वो आता है आर्डर आता है, उस कब से लागू होगा, इस बात को लेके बात कही गई है। तो ये सारी चीज़ें अभी न्यायालय के ऊपर डिपेंड करती है, तो इसलिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, जो होगा सबके लिए होगा। अगर वो सर्वोच्च न्यायालय इसके बारे में कोई अच्छा वकील इस पर अच्छी पैरवी करता है, देखो b.Ed के लिए बहुत सारे, देखो चाहे शिक्षा मित्र हो b.Ed के खिलाफ है, बिल्कुल चाहते कि बाहर हो जाए, और d.el.ed वाले चाहते बाहर, देखिए सबके साथ न्याय होना चाहिए, ऐसी बात नहीं है। अगर, अगर कोई योग्य है तो उनको वैकेंसी में शामिल होने का बिल्कुल अधिकार है कि वो राइट टू फंडामेंटल राइट्स है, लेकिन इसमें आपस में लोग लड़ना शुरू कर दिए हैं, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। अब आप इसके बारे में सोच सकते हैं। बाकी अगर कोई न्यूज़ आती है तो हम उसके बारे में आपको अवगत कराएंगे। चलिए मिलते हैं, जय हिंद साथियों, नमस्कार सभी को।